अलो दोस्तों नुमस्कार, ओमी टेक्निकल यूटूब चैनल के माधम से समस्ता EPS 95 पेंसरास सभाई बंदू, अब सब का हमारे नए वीडियो में स्वागत है दोस्तों आज हम बलोग बात करने वाले हैं, मानिनी सुप्रीम कोट के तरब से मातरपुन संदेश या खबर निकल के सामने आ रही है जो EPS 95 पेंसरास के लिए उसके उपर जानने की कोशिस करेंगे सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि मानिनी सुप्रीम कोट ने गुरुवार को करमचारी ववी सिनीदी संगतन एपीफो दौरा केलर उचे नारे के फैंसरास के खिलाफ दायर अपीर में फैंसरा सुरक्षित रख लिया है जिसमें EPS 95 पैंसर जो 1905 के करमचारी पैंसर योजना EPS के तहट पैंसर योग्जी वेतन के निधानपर सरसोदर को अल्ट्रा के रूप में रद कर दिया था क्या है EPS 95 हायर पैंसर का मामला उसके ऊपर थोड़ा साथ जानते हैं देखें इसमें जो EPS 95 पैंसर का हायर मामला है उसमें जब पैंसर इसके 1905 पैंसर ने लागू की गए थी तब शमय करमचारी की अधिक्तम वेतन 6500 रुपए का 8.33% हिंसा पैंसर में जमा होता था जिससे उन करमचारीों को बहुत कम पैंसर मिलती थी जिसके जिसकी वेतन आधिक होती थी क्योंकि यही करमचारी की वेतन 30,000 भी हो तो 6500 की सिरिंग लिमिट पर ही अपना योगदान करना होता था जिससे पैंसर के रासी काफी कम मिला करती थी आई जानते है केरला हाई कोट के बारे में सबसे पहले में आपको बता दू कि केरला हाई कोट ने EPS 95 धरकों के हायर पैंसरन और संबधियत मामलों पर सुनवाई करते हुए 12 अक्टूबर 2018 में फैसला सुनाय था याजका में कुछ याजका करताओं ने दलिल की थी कि जो EPS 95 पैंसरन से ये EPS 2014 में जो संसोधन किये गए थे उसमें अधिकतम पैंसरन योगी वेतन सिमा 15,000 रुपे मासिक कर दी गई है जो इस योजना की मूल भावना के खिलाफ है पैंसरन धारकों की पैंसरन में कमी आ रही है देखें कुल मिला के माननी सुप्रीम कोर्ड का जो फैंसरन है 73 लाख जो EPS 95 पैंसरन से साथ 76 पांस करोड़ जो EPS 95 पैंसरन से संबंदी जो मामला है उसमें उसकी बातम लोग करते हैं ऊहाए पैंटाइस 95 पैंसरन की जो रहे हुआ उसके साथ सामने लोग से लम आ है वहाई जोभी पांसरे को आ बहुत लुक को देख सकते हैं पर लुक